सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम एवं बजरंग बली की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, आज बताएँगे कि सुंदरकांड पाठ करने के चमत्कारिक फायदे। सनातन धर्म में मंगलवार के दिन लोग सुंदरकांड का पाठ करते हैं। सुंदरकांड का पाठ करने से बहुत सारे लाभ मिलते हैं। वैसे सुंदरकांड का पाठ खुद ही करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो सके तो जो लोग सुंदरकांड का पाठ करते हैं उन्हें सप्ताह में एक बार घर बुलाकर पाठ करवाना चाहिए। महर्षि वाल्मीकि द्वारा रचित रामायण पर आधारित तुलसी कृत महाकाव्य रामचरितमानस का पंचम सोपान है सुंदरकांड। सुंदरकांड में रामदूत पवन पुत्र हनुमान का यशोगान किया गया है। आइए जानते हैं कि सुंदरकांड के पाठ से क्या लाभ होते हैं। सुंदरकांड का पाठ सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला माना गया है। किसी भी प्रकार की परेशानी या संकट में सुंदरकांड के पाठ से सारे संकट से मुक्ति मिल जाती है। सुंदरकांड के पाठ से भूत, पिशाच, यमराज, शनि, राहु, केतु, ग्रह, नक्षत्र आदि सभी का भय दूर हो जाता है। हनुमान जी के सुंदरकांड का पाठ सप्ताह में एक बार जरूर करना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किसी भी विषम परिस्थिति में सुंदरकांड का पाठ करने की सलाह दी जाती है। जीवन में किसी प्रकार की समस्याएं उत्पन्न होती है तो आप संकल्प लेकर लगातार सुंदरकांड का पाठ करें। सुंदरकांड में से एक नहीं बल्कि अनेक सैकड़ों समस्याओं का समाधान तुरंत मिलने लगता है। श्री रामचरितमानस के रचयिता गोस्वामी तुलसीदास जी के अनुसार हनुमान जी को जल्द प्रसन्न करने के लिए सुंदरकांड का पाठ रामबाण उपाय है। सुंदरकांड पाठ करने वाले के जीवन में खुशियों का संसार होता है और आपका जीवन सुखमय होता है। सुंदरकांड करने वाले व्यक्ति के अंदर सकारात्मक और विचारात्मक ऊर्जा का संचार होने लगता है। यह व्यक्ति किसी भी किसी भी काम में अपनी रुचि दिखाता है और उसमें अपना सकारात्मक परिणाम उससे मिलते हैं। सुंदरकांड का पाठ करने से व्यक्ति के मन से भय जाता रहता है और आत्मविश्वास बढ़ता है। साप्ताहिक पाठ अगर सुंदरकांड का आप करते हैं तो इससे गृह कलेश दूर होती है और परिवार में खुशियाँ बढ़ती है। निमित्त सुंदरकांड का पाठ करने से कई रोगों से छुटकारा मिल जाता है। हनुमान जी की भक्ति करने और नियमित सुंदरकांड का पाठ करने से व्यक्ति जीवन के हर क्षेत्र में सफलता से आगे बढ़ता है। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय हनुमान।